हेलो फ्रेंडस वेल्कम टॉ म्याइट होप चनल इस वीडियों बात करने वाले एंगी अगर आप भी ड्रीम लवन 2 में ये जानना चाहते हैं तो सबसे पहले जब कोई बैटर परिटिंग करने आता है और वहान पे बिना एक भी रन मार आउट हो जाता है अगर वो बैटर आपके टीम में होगा तो आपको मैनस दो पॉइंट्स मिलेगा यानि कि उस बैटर का अगर 4 पॉइंट्स रहेगा पहले से जो लाइन आप में मिलता है तो हाँ पे मैनस दो घट जाएगा यानि कि आपको दो ही पॉइंट्स बचेंगी अब यहाँ पे बात करते हैं अस्ट्राइक रेट के बारे में जो कोई भी बैटर बैटिंग करने आते हैं अगर उनका अस्ट्राइक रेट जो है 60 से 70 के बीच में रहता है यानि कि कहने का मतलब है 100 बाल में 60 से 70 रन ही मार पाते हैं तो यहाँ पे आपको माइनस 2 पॉइंट्स मिलेगा अगर किसी बैटर का स्ट्राइक रेट 50 से लेकर 60 के बीच में रहेगा तब यहाँ पे माइनस 4 पॉइंट्स आपको मिलेगी अब यहां पर अगर किसी बैटर का अस्ट्राइक रेट 50 से नीचे का अस्ट्राइक रता है तो आपको मैनेस 6 प्वाइट्स मिलेगा तो यहां पर जो भी आपको मैनेस मिलेगा वो मिनिमंम्ँट। बॉल्स जो जुटेगा आप यहां पर बात करते हैं economic rate points जो ballers के द्वारा minus points मिलते हैं यहां पर बात करते हैं अगर कोई baller 10 से 11 run एक over में देते हैं तो आपको minus 2 points मिलेगा अगर 11 से 12 run पर over देते हैं तो minus 4 points आपको मिलेगा अगर आपको baller 12 run पर over देते हैं तो आपको minus 6 points मिलेगे तो यह जो भी आपको points जूटेंगे यह minimum 2 over ballers का होना चाहिए यहाँ पर सबसब बताया गया है तो यहाँ पर आप जान चुके हैं कि किन किन कार्णों से dream 11 में आपको minus points दिये जाते हैं तो friends यह थी में इनी तरफ से एक छोटी सी जनकारी अगर यह वीडियो आपको अच्छा लग है इस वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जूरू करें थैंक्स वर वाचिंग इस वीडियो